भारत में तेजी से बढ़ती स्किल्ड इलेक्ट्रिशन की मांग को पूरा करने का जिम्मा उठाया है श्रम और रोजगार मंत्राले ने ITI, ATI के साथ FTI यानी 4-Man Training Institutes में तयार हो रहे हैं भविश्य के हुनरबाज इलेक्ट्रिशन हमारे पास 4-Man Training Institute में हम लोग का जो इलेक्ट्रिकल लैब है इसके अंदर हम fundamentally एक ट्रेनी को बहुत स्टॉंग कर देते हैं तो यहां पर वोजोग जब चीज़े सीखते हैं तो इससे उनको यह होता है कि systematically with a proper kind of protection, proper safety किस तरीके से economically, systematically के लिए सर्किट को design के जाता है और सर्किटों किस तरीके से बनाए जाता है और यह करके चाहे कोई power plant में लगता हो चाहे कोई distribution center में लगता हो चाहे कोई electrical equipment manufacturing में लगता हो तो इस तरीके से कई जगह से हमारे पास जो है ट्रेनीर वहाँ पे जाके काम करते हैं आज FTI बेंगलूरू में ITI पीनिया के students के बीच होने वाली है होनर की बाजी और देने वाले हैं गोदाम वाइरिंग के टास्कों अंजाम मैं हूँ प्रिंसी और मैं हूँ FTI यानि Forman Training Institute बेंगलरू में और यहां हम करने वाले हैं एक गोडाउन वाइरिंग का competition तो चलिए मिलते हैं हमारे हुनर बाजों से एक एक करनी इस competition में हिस्सा ले रहे हैं प्रशान्त, नूर मुहम्मद और मुनी राजू और इस टास्क के mentor हैं श्रीधर जो की ITI में Deputy Director है आज का हमारा टास्क है गोडाउन वाइरिंग का गोडाउन वाइरिंग की ये खासियत है कि यहां वाइरिंग इस तरह से करनी होती है कि एक light switch on होते ही दूसरी light switch off हो जाए तो आज हमारे उनर बाज एक घंटा पंदरह मिनिट में अपने skills और knowledge का इस्तिमाल करते हुए दिये गए electric board पर गोडाउन वाइरिंग करेंगे उनर बाज आपका टाइम शुरू होता है अब टास्क शुरू होते ही तीनों पिंटेस्टेंट्स जुट गए हैं electric board पर marking करने के लिए जिसे layout diagram कहा जाता है किसी भी wiring का marking एहम हिस्सा होता है इससे कुशल electrician को ये पता चलता है कि उसकी wiring कहां से कैसे जाएगी switches और sockets कहां लगेंगे ये कितना wire लगेगा और कितना casing और capping लगेगा साथी साथ जोडों का भी पता चल जाता है मार्किंग करने के लिए electrician इस्तमाल कर रहे हैं holders या switches को ताकि measurement करेक्ट हो और इने connections बिठाने में आसानी हो कि पंदरा मिनिट का समय पूरा हो चुका है क्या पता सती के प्रशांत इस वक कहां पहुचा है अचली प्रशांत जी ने पहला ये लेयाओ डायग्राम बनाया तो अब दूस्वा स्टेज पे पहुंच गया है प्रशांत के अख करेरिया है और इस वक यहां पडिए स्थाव में सग्धाल को यहोंस बना रहे है कर चुड को इस वक्या बने आधरिया में कविग प्रासे एकाप हूल तरीकापिश्य में चांत करदिया आज ऐसंग सब्ला एए गा-चांत किया है मुनी राज कहा तक पहुचे हैं सर्फ मुनी राज भी ये लेव डाइग्रम पूरा कर चुका है और एक्सेसरी प्रिपरेशन भी हो चुका है उसका और ये भी वोल्स करके उसको केसिंग और कैपिंग मौड करने के लिए तयारी कर रहे हैं नूर मुहमद घजब की तेजी दिखाते हुए दूसरे और तीसर प्रॉसस को साथ ही में कर रहे हैं वहीं मुनी राजु ने भी यही रणणीती अपनाई है और दो प्रॉसस साथ में कर रहे हैं भाई इस रेस में प्रशान कहीं पिछाड़ते नजर आ रहे हैं अभी फिलहाल नूर मुहमद और मुनी राज्यू के बीच टककर चल रही है आगे निकलने की हर एलेक्ट्रिशिन को ये जरूरी होता है कि वो सॉकेट पर ठीक से मार्किंग करे उसे ठीक से काटे और ले आउट ठीक से बनाए ताकि केसिंग फिट करते वक्त और सॉकेट्स और स्विचेज बिठाते वक्त उनकी गलतिया ना हो चलिए चलिए हमारी ओडियंस के पास और पूछते हैं कि वो क्या सोचते हैं कि कौन जीतेगा ये कॉंपेटिशन प्रशान्त और नूर मोहमद बराबरी में आगे बढ़ते नजर आ रहे हैं वहीं मुनिराजू जिन्होंने शुरुआती बढ़त ली थी वो अब कहीं पिछड़ते नजर आ रहे हैं वायरिंग के वक्त लाल लंका वायर पावर के लिए काला वायर नीट्रल के लिए वहीं हरा वायर अर्थिंग के लिए इस्तमाल होता है आज के इस competition में सिर्फ बल्ब जलाना है इसलिए competitors यहां केवल लाल और काले वायर का इस्तिमाल कर रहे हैं इसका भी पोस्टेजी में है इनका तोड़ा सबसे आगे है ज़नों से आगे चल रहे है लेकन इसका भी बरारेका तरीका में थोड़ा फरकिनी रसान खहां पौछे हो आगरी स्टेज बोजाएगा समय पे सिर्फ 15 मिनिट का समय बचते आपके पास काफी है आठी यह तो कह रह जहां नूर मुहमद सबसे आगे चल रहे हैं, वहीं मेंटर को प्रशान का तरीका सबसे ठीक लग रहा है नूर मुहमद ध्यान रखिये ये competition के बल समय पर पूरा नहीं करना आपको मेंटर के skilling criterion पर भी घरा उतरना है और समय की स्वी जहां टिक टिक करके आगे बढ़ रही है वहीं सभी contestants भी अपना wiring का टास्क खत्म कर रहे हैं और casing पर लग रही है सब की wiring हो गई है, पूरी, sockets और switches भी fit हो गए है और नूर मुहमद के तो bulbs भी socket में लग गए हैं सभी होनरबाजों को तेजी दिखानी होगी क्योंकि अब बचा है आखरी का एक मिनिट अब तक काफी पिछ़ड चुके मुनी राजू भी तेजी से काम खत्म करके रेस में बने हुए हैं और ये हुई हमारी उल्टी गिंती शुरू दस, नो, आठ, साथ, छे, पांच, चार, तीन, दो, एक अब बारी है रेसल्स की और उसके लिए मैं बुना चाहूं कि आज के हमारे कॉंपेटिशन के जज एफटी आई के जॉइन डिरेक्टर अरविन दिन जी को आज का हमारे ये कॉंपेटिशन कैसा रहा और हमारे उनर्बासों में कैसा परफॉंकिया आपके हिसाब से ये कॉंपेटिशन तो बगुत थफ था लेकिन वो लोग समय पर कॉंपेट खर दिया और उसका आउपूट बेदम जीनों को मिला है और प्लस हम लोग वर्कमेंशि इसको मांटिक किया है वो बोर्ड में और वेशे से सब कैसी और लोग जान में रखकर प्रयास किया है कंप्लीट आउपूट लेने के लिए कोई आप डिज़र को फूंपेटिशन तो अब बारी है रिजल्स की और ये जानने की कौन बनता है इस कॉंपेटिशन का सबसे लेबर एन इंप्लॉइमेंट के NCVT अप्लूवड सुलेबस पर आहरत ये किता है सनी, विजली हमारे जीवन का एक एहम हिस्सा है पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम है बढ़ती हुई डिमांड और घटी हुई सप्ला है हमारे देश में mainly कोईले से या फिर पानी से या निूक्लिर एनर्जी से बिजली बनाई जाती है लेकिन कोईला और नूक्लिर एनर्जी से पर्यावरण को खत्रा हो सकता है और पानी से पैदा होने वाली बिजली का एक अलगी प्रॉब्लम है बड़े dams, इसकी वज़े से आसपास के forest यानि की जंगल बरबाद तो होते ही हैं साथ ही साथ लोगों को विस्ताबित करने की एक बहुत बड़ी मुसीबत भी सामने हो जाए है लेकिन ऐसे कई सारी कमपनीज है जो इन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए देश की तरक्की में भाग ले रहे हैं और ऐसी ही कुछ कमपनी इस तरीके से कमाल कर रही है कि ITI Pass Out Students को वो प्रेफरेंस देती है और उन्हें इस इंडस्ट्री के ग्रोथ का हिस्सा बनने गा एहम मौका भी आपसलूटली भॉरुका पार्पोरेशन लिमिटेड एक ऐसी ही कमपनी है और हमने बात की है इस कमपनी के मैनेजिंग डिरेक्टर S. चंदरशेखर जी से आप मैनेजिंग डिरेक्टर है वरुका पार्पोरेशन के और ये ज़र् आप रिन्यूबस अनरजी में हमारे देश में बहुत महतcases काम आप रही है यह जो रिन्यूबस अनरजी जो है कई कई सोर्से से आती है हमारे देश का क्या टार्गेट है, हम कहां पे हैं और इसमें भुरु का क्या पूजिशिए अभी जब आप रिन्यूबल कहते हैं, चार टेक्नोलजी बड़ा मिच्छोर है, परला होता है हाइडर, और दूसरा मिच्छोर टेक्नोलोजी होई आज कल हावा से, इसको कहते हैं, तीसरा है, सुर्य करेंट से लाना, तो कहते हैं, तो कहते हैं, सोलार थिक्ना मिच्छोर दूख तो काफी है, उसको पस यूज करना है, लेकिन चौथा आप ने छोड़ दिया कि वो है बायोमास, बायोमास And this is the power station, this house is the turbine, generator, control room, तो सारे चीज है आप ग्याद की तो है, जब श्याद जढ़े क्या चीज हैं? तो चनशेकर जी, यह क्या चीज है? जै को कहते हैं, control room, एक control room is the heart of a power station तो इसके लिए कुछ एक level of skills जो है, आप मानेंगे कि ज़ाद अच्छ होने चाहिए? हां जी, यहां पावरोस में वहां है, there are three types, categories of people required. One is जो करते हैं, gardening, जो करते हैं, catering, ऐसा ऐसा. Then the second level of skill goes to what is known as helpers. The third category है, high level of skill. इसमें वहां है, electrician, fitters, काफी सारा pipeline है, बड़ा high pressure का pipelines है और system है. उसके लिए फिटर चाहिए, सिम्ली एलेक्रिकल में क्या होता है, बड़ा सा आई वोल्टेज है, and people should know यह क्या कर रहे है, जो उसके लिए हाई लवलाफ एलेक्रिशन चाहिए, so we employ a lot of ITI students. जो चंदर्शेकर जी, यह इसके लोगों को मिलती है, वो आप कैसे देते हैं, what is the way in which ITI के लोग आपके कंपनी में शामिर होके, फिर आगे अपना फूचर बना सकते हैं? जो रोग जो रोग ITI students, जो रोग उनको लेके उनको 6 मेने की ट्रेइनिक प्रइणी कंपनी अदर देए गा, after 6 मेने, they are absorbed into the regular team, then they will get the on-the-job operators. जो यह जो मशिने हमने अंदर देखें, जो यह जो मशिने अंदर देखें, जो यह जो मशिने हमने अंदर देखें, some small things like some alarm going off, how to receive it, so they can get trained, but by the time they become full-fledged operators to man something, उसको लगता है तीम साथ. अभी social attitude भी एक change हो रहा है, यह होना चाहिए, skills की तरफ, इसका कुछ आपको इसका ऐसास हुआ है, आपके company में? 20 साल पहले, the power stations are operated by graduate engineers, this was going on for a few years, then we said, now the ITI's syllabus has also improved, they also understand many things, so we said, why don't we try the ITI's, so we gave some amount of training, today most of our power stations, for the regular shift, is operated by ITI's. अरिवा, वारको. renewable energy, renewable energy, what you say, renewable energy, renewable energy is the only form of energy, which is spread all over the country, so you have seen here 5 megawatt, and our power station is about 20 km, which means 7 megawatt, and upstream, which means 8 megawatt, so in every area you produce energy, therefore the locals benefit out of it, so they get employment, so they can stay in their houses, there is no migration of rural to the urban, so more and more of renewable energy, so more and more of renewable energy. अरिवी तो एक थोड़ा सा अर्बनाई जासे बन रहा है. श्रम और रोजगार मंत्राले पावर और एनरजी के क्षेत्र में, ऐसे हुनरबंदों को अपने ITIs के द्वारा तयार कर रहा है, जो इस mission को पूरा कर सके हैं. अरिवी तो जारे भी तो पूरी जो है, you would have the blessings of the River Kaveri, for this wonderful work you do, because you are giving us energy which is natural, which is clean and which is renewable. और ये जो है, हमारे देश के लिए बहुत-bहुत हमारी बहुत काम कर रहे हैं for nation building, skill development and the future. Thank you so much. अर्बबार आजा उनर बिखातेया